नमस्कार दोस्तों, Amit Thinks यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। हम इस वीडियो में देखेंगे कि कैसे हम चेक कर सकते हैं कि हमारे हमारे Windows 10 सिस्टम की जो RAM है वो DDR3 है DDR4 है। बहुत ही आसान है। सबसे पहले देखते हैं, कंट्रोल और डिलीट प्रेस कीजिए टास्क मैनेजर के लिए। ये ओपन हो गया। यहाँ पे देखिए प्रोसेसेस है, परफॉर्मेंस पे जाइए। यहाँ पे देखिए मेमोरी में बारह जी बी की RAM लिखा है। यहाँ पे आपके सिस्टम में हो सकता है कि यहाँ पे लिखा हो DDR3 या DDR4, इसमें तो नहीं लिखा, बट बहुत सिस्टम में, बहुत Windows 10 वर्जन्स में ये लिखा होगा। एक और तरीका देखते हैं, ब्राउज़र पे जाइए, यहाँ पे टाइप कीजिए C P U hyphen Z, enter press कीजिए। देखिए ऑफिशियल वेबसाइट आ गई सॉफ्टवेयर की, इस पर क्लिक करते हैं। ये एक फ्री सॉफ्टवेयर है ताकि आप डिटेल्स चेक कर सके ग्राफिक कार्ड, RAM वगैरह की। नीचे जाइए, यहाँ पे जिप फाइल पे क्लिक कीजिए, इसको डाउनलोड करते हैं। यहाँ पे बत्तीस बिट और चौंसठ दोनों के लिए है। क्लिक कीजिए डाउनलोड नाउ पे। देखिए सिर्फ तीन एम बी की फाइल है, डाउनलोड होगी। यहाँ पे क्लिक करके शो इन फोल्डर में जाते हैं, जिप फाइल देखते हैं कहाँ पे है। ये डाउनलोड फोल्डर में गई है। अब इसको एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं। एक्सट्रैक्ट, ये देखिए एक्सट्रैक्ट हो गया। फोल्डर में जाइए, ये देखिए यहाँ बत्तीस बिट और चौंसठ बिट दोनों के लिए गिवन है। हमारा Windows 10 चौंसठ बिट है, तो इस पर डबल क्लिक करते हैं, इसको मिनिमाइज कर देते हैं। अब देखिए दोस्तों ये डिटेल्स आ गई। यहाँ पे देखिए सीपीयू डिटेल्स आ गई। यहाँ पे मेमोरी के बारे में भी है, देखिए टाइप आ गया DDR4, मतलब DDR4 RAM है, और ट्वेल्व गीगाबाइट मतलब ट्वेल्व जी बी की RAM है हमारे पास। तो दोस्तों हमने इस वीडियो में देखा कैसे हम चेक कर सकते हैं कि हमारे सिस्टम की जो RAM है वो DDR3 या DDR4 है। हमने दो तरीके देखे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल Amit Thinks को जरूर Subscribe कीजिए।